Hello students, this is Raj Yadav and welcome to Chalaak study YouTube channel. तो स्टूडेंट्स, जैसा कि आप सबको पता है कि हम लोग evs की सीरीज़ यानी कि पर्यावरण अध्ययन की सीरीज़ स्टार्ट कर चुके हैं। इसका पहला वीडियो कल आ चुका है और आज इस सीरीज़ का दूसरा वीडियो है। हम लोग सी CTET Paper-1 के लिए evs की तैयारी कर रहे हैं, तो आप लोग जितने भी स्टूडेंट्स evs की तैयारी करना चाहते हैं वे इस सीरीज़ से जुड़ सकते हैं। रोज़ाना एक वीडियोज़ अपलोड होगी और जो लोग evs की तैयारी पूरी कर चुके हैं वो लोग अपना प्रैक्टिस भी कर सकते हैं, ठीक है, अपना रिवीजन भी कर सकते हैं। तो ज़रूर से ज़रूर इस सीरीज़ से जुड़िए। रोज़ 8 से 9 बजे के बीच इसी टाइम वीडियोस अपलोड हो जाया करेंगी, तो आप लोग अपना रिवीजन कर सकते हैं, ठीक है। तो आइए स्टार्ट करते हैं। कल के वीडियो में हम लोगों ने EVs का यानी पर्यावरण अध्ययन का पूरा सिलेबस देखा था कि CTET Paper-1 में सिलेबस क्या होता है, और हम लोगों ने देखा था कि वो दो पार्ट में डिवाइड होता है। पहले पार्ट में कंटेंट पूछा जाता है 15 नंबर का, और दूसरे पार्ट में जो है evs का पेडागोजी पूछा जाता है। तो डिटेल से हम लोगों ने इसके सिलेबस के बारे में देखा था। तो आज हम लोग कंटेंट की स्टडी स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप अपना नोट्स बनाते चलिए, अपनी कॉपी और पेन लेकर बैठ जाइए और अपना नोट्स बनाते चलिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आज के इस वीडियो में हम लोग क्लास थ्री का, class three N C R T E V S का हम लोग चैप्टर यहाँ पर पढ़ने वाले हैं। जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं वो आप लोग कॉपी में नोट्स बनाते चलिए। मैं यहाँ जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं क्लास थ्री का वो बताते जाऊँगा, ठीक है। तो लगभग आज के वीडियो में हम लोग क्लास थ्री का कंप्लीट कर लेंगे और कल से हम लोग आराम से क्लास फोर का धीरे धीरे पढ़ते चलेंगे, क्योंकि क्लास थ्री में कंटेंट काफ़ी कम है। तो इसके जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट है उसी को मैं बताते चलूँगा। तो यहाँ सबसे पहले आप लोग नोट कर लेंगे अपने नोटबुक में, यहाँ जो दिया हुआ है कि इनमें से जो अलग है उस पर गोला लगाओ। तो ये क्वेश्चन भी बहुत ज़्यादा कठिन नहीं है और इस तरह का क्वेश्चन एक बार पूछ चुका है, ठीक है। ये आप लोग जो देख देख रहे हैं, कल के वीडियो में मैंने बताया था कि ये वाला क्वेश्चन CTET में पहले भी पूछ चुका है। तो इसको आप लोग नोट बना के रख लीजिएगा, इस तरह का प्रश्न आपको देखने को मिल सकता है। दोस्तों इसके बाद आप लोग ये इसको नोट करके रखिएगा। इस ब्लू बॉक्स में आपको दिख रहा होगा कि क्या आप जानते हो, ठीक है, क्या आप जानते हो, इस कैप्शन को आप लोग नोट करके रख लीजिएगा। चूहों में देखने की क्षमता कम परंतु सूंघने, छूने तथा स्वाद वाली क्षमता बहुत ही तीव्र होती है। तो इससे भी क्वेश्चन बना के पूछ सकता है, तो इसको भी ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है, इसको नोट करके रख लीजिएगा, ठीक है, कि चूहों में देखने की क्षमता कम होती है परंतु सूंघने, छूने तथा स्वाद वाली क्षमताएं बहुत ही तीव्र होती हैं। इसके अलावा इसको भी नोट बना के रख लीजिएगा, नोट कर लीजिएगा कि गांधी जी की 150वीं वर्षगांठ के लिए स्वच्छ भारत अभियान की शुरुआत की गई थी, ठीक है। तो इसको भी पॉइंट पॉइंट बाय पॉइंट सबको लिखी लिखते चलिएगा कि गांधी जी की 150वीं वर्षगांठ के लिए स्वच्छता स्वच्छ भारत अभियान की शुरुआत की गई थी। तो प्रश्न जैसे कि पूछ सकता है कि स्वच्छ भारत अभियान की शुरुआत क्यों की गई थी, है ना, किस उपलक्ष्य में की गई थी? तो गांधी जी की 150वीं वर्षगांठ के उपलक्ष्य में स्वच्छ भारत अभियान की शुरुआत की गई थी, ठीक है। अब दोस्तों इस पॉइंट को नोट करके रखिएगा। यहाँ पर एक कैप्शन दिया हुआ है कि मैं हांगकांग में रहती हूँ, मुझे मेरी माँ को सांप खाना बहुत पसंद है, मुझे और मेरी माँ को सांप खाना बहुत पसंद है। जब भी हमारी सांप खाने की इच्छा होती है तब हम पास के एक होटल में जाकर लिंग हु फेन खाते हैं। तो सांप खाना कहाँ खाया जाता है? सांप जो है हांगकांग में, ठीक है। इसको आप लोग नोट करके रख लीजिएगा कि ये हांगकांग की बात की जा रही है और होटल में जाकर लिंग हु फेन खाते हैं। तो अगर कभी पूछा जाए क्वेश्चन में कि लिंग हु फेन क्या है, तो सांप की एक प्रजाति है, एक डिश है, सांप से बनी एक डिश है लिंग हु फेन, ठीक है। इसके बाद यहाँ दिया हुआ है कि मैं कश्मीर में रहती हूँ, सरसों के तेल में बनी मछली मुझे बेहद पसंद है। तो कश्मीर में सरसों के तेल में बनी मछली खाई जाती है, ठीक है। इसको नोट करके रख लीजिएगा कि सरसों के तेल में बनी मछली कहाँ खाई जाती है, कश्मीर में। इसके बाद दिया हुआ है कि अरे यह तो नारियल के तेल में बनी समुंदर की मछली है। यहाँ दिया है कि एक बार हम गोवा गए थे, वहाँ हमने मछली खाई पर स्वाद बहुत ही अलग था। यानी कि नारियल के तेल में बनी मछली कहाँ खाई जाती है, गोवा में खाई जाती है। नारियल के तेल में बनी समुंदर की मछली कहाँ खाई जाती है, गोवा में खाई जाती है, ठीक है, गोवा में। तो इसको भी नोट करके रखिएगा। इसके आगे दिया हुआ है कि मैं केरल में रहता हूँ, ठीक है, मैं केरल में रहता हूँ, मुझे सबसे सबसे अच्छी दो चीज़ें लगती हैं, वो चीज़ें मेरे घर के आंगन में ही उगती हैं, एक ऊपर पेड़ पर और दूसरी ज़मीन के नीचे। बस नारियल डली हुई किसी भी करी के साथ उबला हुआ टैपियोका मिल जाए तो मज़ा मज़ा आता है। तो नारियल डली हुई क्या चीज़, टैपियोका, ठीक है। तो ये भी याद रखिएगा कि टैपियोका कहाँ खाया जाता है, केरल में, ठीक है, इसको याद रखिएगा। अब दोस्तों एक पॉइंट इसको नोट कीजिएगा कि यहाँ पर दिया हुआ है कि आकाश से सीधे आती हूँ, झपट चूहा ले जाती हूँ, पूँछ है मेरी खांचे वाली, डैश हूँ मैं बड़ी निराली, ठीक है। तो इससे भी कई बार पशु और पक्षियों से भी प्रश्न बन जाते हैं, चूँकि ये EVs है तो पशु पक्षियों से भी प्रश्न जरूर बनते हैं। तो इसको याद रखिएगा कि ये जो चील है, ठीक है, ये जो चील है उसकी पूंछ जो है खांचे वाली होती है। अगर प्रश्न में पूछ लिया जाए कि खांचे वाली पूंछ किस चिड़िया की होती है, तो खांचे वाली पूंछ जो है चील की होती है, ठीक है। इसको नोट कीजिएगा, पॉइंट बना लीजिएगा कि खांचे वाली पूंछ चील की होती है। अब दोस्तों इसके आगे दिया हुआ है और भी चिड़ियों के बारे में यहाँ पर दिया हुआ है, तो कई बार प्रश्न इससे बनते हैं, ठीक है। इसको, इस पॉइंट को नोट कीजिएगा। ये जो है चोंच है मेरी बड़ी निराली, सुई हो जैसे सिलने वाली, पत्ते सिलकर घर बनाऊं, चिड़िया मैं कहलाऊं, डैश चिड़िया मैं कहलाऊं। तो ये जो दर्जिन चिड़िया है, ठीक है, आप लोग याद रखिएगा, दर्जिन, दर्जीना, दर्जिन। तो जो दर्जिन चिड़िया है वो पत्तों को सिलकर अपना घर बनाती है, अपना घोंसला कैसे बनाती है दर्जिन चिड़िया, पत्तों को सीकर अपना घर बनाती है। यहाँ पर एक और चिड़िया के बारे में दिया है कि पेड़ के डैश में छेद बन, छेद बनाऊं, उसमें छिपे कीड़े मैं खाऊं, टुक टुक करता जाता हूँ, कठफोड़वा कहलाता हूँ। तो कठफोड़वा कहाँ पर अपना घोंसला बनाता है, पेड़ के तने में, पेड़ के तने में छेद बनाता है और उससे कीड़े खाता है और वो अपना जो है घर वहीं बनाता है। तो इस पॉइंट को भी आप लोग नोट करिएगा। अब स्टूडेंट्स ब्रेल लिपि के बारे में यहाँ पर कुछ दिया गया है, उसको नोट कीजिएगा कि यहाँ दिया गया है कि जो लोग देख नहीं सकते उनके पढ़ने का एक खास तरीका है जिसे ब्रेल कहते हैं। ब्रेल एक मोटे कागज़ पर एक नुकीले औजार से बिंदु बनाकर लिखा जाता है। ब्रेल कागज़ पर हाथ फेर कर पढ़ा जाता है कि उस पर क्या लिखा है, ठीक है। तो ब्रेल लिपि क्या होता है, एक मोटे कागज़ पर जो है एक नुकीले औजार से बिंदु बनाकर कुछ शब्द, कुछ आकृतियाँ उकेरी जाती हैं, कुछ बिंदु उकेरे जाते हैं, उसी को ब्रेल लिपि कहते हैं। फिर है लुई ब्रेल फ्रांस देश का रहने वाला था। कहाँ का रहने वाला था? फ्रांस का रहने वाला था। जब वह तीन साल का था तब एक दिन अपने पिता के औजार से खेल रहा था। अचानक एक नुकीले औजार से उसकी आंखों में चोट लग गई और आंखें खराब हो गई। उसे आंखों से दिखना बिल्कुल बंद हो गया। उसकी पढ़ने में बहुत रुचि थी। उसने हार नहीं मानी। वह पढ़ने के लिए तरह तरह की तरकीबें सोचता था। आखिरकार उसने ढूंढ ही लिया कि एक तरीका छू कर पढ़ने का। यह बाद में ब्रेल लिपि के नाम से जानी गई, ठीक है। तो ब्रेल लिपि यही है कि उसे छू करके पढ़ते हैं, जो मोटी कागज़ पर किसी औजार की मदद से बिंदु उकेरे जाते हैं उससे छू कर पढ़ते हैं। इस तरह की लिपि में मोटे कागज़ पर उभरे बिंदु बने होते हैं। उभरे होने के कारण इसे छू कर पढ़ा जाता है। यह लिपि छः बिंदुओं पर आधारित होता है, ठीक है, छः बिंदुओं पर आधारित होता है। आजकल ब्रेल में नए नए परिवर्तन हुए हैं, इससे जिससे इसे पढ़ना लिखना और भी आसान हो गया है। ब्रेल लिपि अब कंप्यूटर के द्वारा भी लिखी जा सकती है। उसके बाद पॉइंट बनाइएगा, यहाँ से देखिए, इसको समझिए और पॉइंट बनाइए। मैं असम के मिलन गांव से आया हूँ। हमारे यहाँ बहुत बारिश होती है, इसलिए हमारे घर ज़मीन से लगभग 10 से 12 फुट ऊंचे बने होते हैं। इन्हें मजबूत बांस के खंभों पर बनाते हैं। ये घर अंदर से भी लकड़ी के ही बने होते हैं। तो इसको ऐसे नोट कीजिएगा कि असम में जो है, असम में चूँकि बहुत बारिश होती है इसलिए घर जो है ज़मीन से लगभग 10 से 12 फुट ऊंचे बने होते हैं। कहाँ पर? असम में। अगर प्रश्न में जैसे कई बार पूछ लेता है कि कहाँ पर ज़मीन से 10-12 फुट ऊंचे घर बनाए जाते हैं, इन्हें मजबूत बांसों और खंभों पर बनाए जाते हैं, बांसों के खंभों पर बनाए जाते हैं। तो बांस के खंभों पर ज़मीन से 10-12 फुट ऊंचे घर कहाँ पर बनाए जाते हैं? असम में बनाए जाते हैं। तो ये एक इम्पोर्टेंट फैक्ट है, इसको नोट कीजिएगा। आप लोग यहाँ चित्र विदेश देख सकते हैं। तो ज़मीन से ऊपर असम में घर बनाए जाते हैं। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर क्या दिया हुआ है कि मैं मनाली से आई हूँ। कहाँ से? मनाली से, जो एक पहाड़ी इलाका है। हमारे यहाँ भी बारिश बहुत होती है और बर्फ़ भी पड़ती है। जब ठंड ज़्यादा हो जाती है तब धूप में बैठना अच्छा लगता है। हमारे मकान पत्थर या लकड़ी से बने होते हैं। तो कहाँ पर मकान पत्थर और लकड़ी से बने होते हैं? मनाली में, ठीक है। इस तरह के प्रश्न जो हैं पूछते हैं, ठीक है। आप लोग इसको नेग्लेक्ट मत कीजिएगा, इस तरह के प्रश्न अक्सर पूछे जाते हैं। तो पत्थर और लकड़ी से कहाँ पर घर बनाए जाते हैं? मनाली में घर बनाए जाते हैं। इसको नोट कीजिएगा।
अब दोस्तों इसके बाद है एक और घर के बारे में एक और फैक्ट यहाँ पर है, इसको भी नोट कीजिएगा कि मैं राजस्थान के एक गांव से आया हूँ, ठीक है। राजस्थान, हमारे यहाँ बारिश बहुत कम होती है और खूब गर्मी पड़ती है। हम लोग मिट्टी के घरों में रहते हैं। घरों की दीवारें बहुत मोटी होती हैं। इन दीवारों को मिट्टी से लीप पोत कर सुंदर बनाया जाता है। छतें कटीली झाड़ियों की बनी होती है। तो कहाँ पर मोटी दीवारों वाली मिट्टी से लीप पोत कर सुंदर घर बनाया जाता है और जहाँ की छतें कटीली झाड़ियों की बनी होती है वो जगह है राजस्थान। तो इस फैक्ट को फैक्ट को भी आप लोग याद रखिएगा और वीडियो को पॉज कर करके इसके नोट्स बना लीजिएगा, ठीक है। अब हम लोग आगे बढ़ जाते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं एक फ्लोटिंग बोट, यहाँ पर फ्लोटिंग हाउस दिखाया गया है, ठीक है। तो यहाँ पर इसके बारे में लिखा गया है कि शाम को हम डल झील में घूमने गए, वहाँ हमने एक हाउस बोट देखी। तो हाउस बोट कहाँ पर होती है? डल झील में, यानी कि कश्मीर में, ठीक है। तो आप लोग याद रखिएगा, इसको आप फैक्ट बना करके लिख लीजिए कि कश्मीर में जो है फ्लोटिंग बोट या फिर हाउस बोट होती है, ठीक है, कश्मीर में। उसके बाद आगे बढ़ जाते हैं। अब आप लोग यहाँ पर एक चित्र देख सकते होंगे, यहाँ पर एक इग्लू का चित्र दिया हुआ है, ठीक है। तो इग्लू कहाँ पर बनाया जाता है? इग्लू जो है बर्फीले जगहों पर बर्फ़ से बना हुआ घर को इग्लू कहते हैं। क्वेश्चन में पूछ लिया गया अगर कि इग्लू क्या होता है, तो बर्फ़ से बना हुआ घर को इग्लू कहते हैं। तो इस तरह के आप लोग पॉइंट बना के इसको याद रख सकते हैं। उसके बाद नोट कीजिएगा, यहाँ एक पॉइंट दिया हुआ है कि माधव राजस्थान के बज्जू गांव में रहता है। तो बज्जू गांव कहाँ है? अगर ये पूछ दिया जाए कि बज्जू गांव कहाँ पर है, तो बज्जू गांव राजस्थान में है। इसको आप लोग याद रखिएगा, बज्जू गांव कहाँ पर है? बज्जू गांव राजस्थान में है। अब है नेक्स्ट फैक्ट यहाँ पर दिया हुआ है कि टाँका क्या होता है, ठीक है। टाँका क्या होता है? टाँका यहाँ पर एक वर्ड दिया गया है टाँका, इससे भी प्रश्न पूछ सकते हैं कि आंगन में गड्ढा बनाकर उसे पक्का करके टाँका बनाया जाता है। टाँका क्या होता है? पानी इकट्ठा करने के लिए टाँका का यूज़ किया जाता है। और टाँका कैसे बनता है? आंगन में गड्ढा बनाकर उसे पक्का करके टाँका बनाते हैं। तो आप देख सकते हैं कि इस तरह से, ठीक है, आंगन में ये देखिए आंगन के नीचे ये गड्ढा किया गया है और यहाँ पर पानी आएगा तो इस गड्ढे में चला जाएगा और पानी एकत्र हो जाएगा। तो इसे टाँका ऐसे बनाया जाता है गड्ढे में, ठीक है। अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पर क्या दिया गया है, एक पॉइंट यहाँ पर और दिया गया है कि माधव की तरह सोनल के घर भी पानी की किल्लत रहती है। सोनल भावनगर शहर में रहती है। तो ये भावनगर, ठीक है, भावनगर को याद रखिएगा। भावनगर कहाँ है? भावनगर राजस्थान में है, ठीक है। जैसे कि ऊपर दिया गया था, राजस्थान के बारे में दिया गया है ये राजस्थान। तो बज्जू गांव और भावनगर ये दोनों राजस्थान में है। तो ठीक है, क्लास थ्री के आज का ये पॉइंट्स जो है यहीं पे समाप्त होते हैं। क्लास थ्री में इतने ही इंपॉर्टेंट पॉइंट्स दिए गए हैं, इससे ज़्यादा आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है क्लास थ्री के NCERT EVs से। और और भी कोई फैक्ट होगा तो मैं आगे के वीडियो में बता दूंगा, लेकिन फ़िलहाल आप इतना मान के चलिए। और कल के वीडियो से हम लोग चैप्टर, माफ़ कीजिएगा, बुक जो है क्लास फोर का बुक हम लोग कल से स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो चलिए ठीक है, आज के लिए बस इतना ही। अगर सेशन पसंद आया होगा तो लाइक शेयर जरूर कर दीजिएगा, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब भी करके उसे बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि जब भी मैं वीडियोस अपलोड करूं आप तक नोटिफिकेशन पहुंच जाए। चलिए ठीक है, आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।